शर्त लगी थी सुकून को एक अलफाज में लिखने की लोग किताबे ढूंडते रह गए और मैं महादेव लिखाया हमने सुना है कि केदारना थाने के लिए आप बुलावा भेशते हो हमको बुलावा का मिलेगा बाबा लोग क्या कहेंगे मुझे कोई फरक नहीं पड़ता जब तु ही मेरे साथ है तो मुझे किसी और की क्या जरूरत अकाल मृत्यू मरता काम करता जो चंडाल का काल उसका क्या बिगाड़े भक्त जो महकाल का अकाल मृत्यू का हूशिब मेरे है हाथ चोड़ के बोली गवर जा तीनों लोग बसाए बस्ती में आपसे बीराने में जी आजी राम बजो जी राम एक छोटी सी विंती है जो भी खुबसूरत आखें इस वीडियो को देख रही है न उनकी जोलियों में खुशियां ही खुशियां भर देना जैवले तुमारे अलावा कोई दोस्त नहीं है मेरा मुझे लगा कि मेरे पास तुम हो तो मुझे किसी और दोस्त की क्या जर्वत होगी महादेव कहते हैं कि तु दिल साफ रखा कर क्यूंकि मेरा वक्त तराबन भी था पर हार गया देखू मैं तेरू जैसे चान तकता है पानी में सिप जैसे मोती रखता है चरणों को तेरे जूकर पर नाम करने आए ये जिन्दगी को भोले तेरे नाम करने आए खुश्बू सीधे कैलाश से आ रही है सारी तयारी कर लो मेरे दोस्त क्योंकि महाशिवरात्री आ रही है